भजन सहिता अध्याय चावतीस जिन्होंने उसकी और दुष्टी की, उन्होंने जोती पाई और उनका मुह कभी काला न होने पाया। इस दीन जन ने पुकारा, न तब यहोआ ने सुन लिया, और उसको उसके सब कश्टों से छुडा लिया। यहोआ के डर्वयों के चारों और, उसका दूत छावनी किये हु क्योंकि उसके डर्वईयों को किसी बात की घटी नहीं होती। जवानसियों को तो घटी होती है और वे भूखे भी रह जाते हैं। परंतु यहवा के खोजियों को किसी भली वस्तु की घटी न होवेगी। हे लड़ को आओ, मेरी सुनो, मैं तुमको यहवा का भय मानना सिखाऊंगा। वह कौन मनुष्य है जो जीवन की इच्छा रखता है और दिरगायू चाहता है ताकि भलाई देखे, अपनी जीब को बुराई से रोक रख और अपने मुह की चौकसि कर, कि उससे चलकी बात न न दोहाई की ओर लगे रहते हैं। यहवा बुराई करने वालों के विमुख रहता है ताकि उनका स्मरन पूत्वी पर से मिटा डाले। धर्मी दोहाई देते हैं और यहवा सुनता है और उनको सब विपत्यों से चुडाता है। यहवा तूटे मन वालों के समीप रहता है और पीसे हुऊं का उध्धार करता है धर्मी पर बहुत सी विपत्या पढ़ती तो है परंतु यहोवा उसको उन सब से मुक्त करता है वह उसकी हड्डी हड्डी की रक्षा करता है और उन में से एक भी तूटने नहीं पाती दुष्ट अपनी बुराई के द्वारा मारा जाएगा और धर्मी के बहरी दोशी ठहरेंगे यहोवा अपने दासों का प्रान मून लेकर बचा लेता है और जितने उसके शरनागत है उन में से कोई भी दोशी न ठहरेगा